जय श्री महाकाल, जय माता रानी की। आप सभी को माता रानी सुखी रखे। ratipriya यक्षिणी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ratipriya यक्षिणी के बारे में आपको बताते हैं, इनका मंत्र और विधि बताते हैं कैसे करना है। आपको क्या करना है सुन लीजिएगा, छोटा सा वीडियो है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। भोजपत्र लेना है और भोजपत्र पर कुमकुम का एक देवी का चित्र बनाना है। किसी महिला यौवन रूपी होती है उनका चित्र बनाना है और जिस पर आभूषण वगैरह ऐसे सब कलाकृति वगैरह करनी है। अगर मान लीजिए आप चित्र को नहीं बना सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप कोई चित्र ऐसा डाउनलोड कर सकते हैं या तो नेट से, जिस पर कोई महिला का ऐसा चित्र है कि जो आभूषणों से बिल्कुल सजी धजी है, सोलह श्रृंगार किए हुए हैं, तो ऐसा कोई चित्र आपको डाउनलोड करना और उसी को पूजा स्थल में रखना है। उसको पूजा स्थल में रखने के बाद में आपको क्या करना है, भोजपत्र लेना है। भोजपत्र पर आपको चित्र नहीं बनाना है, फिर फिर आपको भोजपत्र पर ratipriya यक्षिणी उनका मंत्र लिखना है। उस मंत्र को लिख के उसके सामने जहाँ पे अपन देवी विराजमान करते हैं, ratipriya यक्षिणी का वो पाठ बाजोट करते हैं, वहाँ पे उनको रखना है। फिर उनकी पूजा स्टार्ट करनी है। ये 7 दिवसीय साधना है। इस साधना को करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, आप इस साधना को कीजिएगा और इसका मंत्र भी बता रहा हूँ, जैसे आप कहता हूँ वैसे जप कीजिएगा। ये साधना क्या करना है आपको कि इसका समय, वैसे समय तो यक्षिणियों का योगिनियों का समय होता है, वो तीनों समय का होता है, जैसे सुबह, दोपहर और शाम, तीनों ही समय में करना पड़ता है इनका जप। जैसे 1000 सुबह किया, 1000 दोपहर में, 1000 शाम को, ऐसे किया जाता है। लेकिन अगर इनका रात्रिकालीन ध्यान जैसे करते हैं 12 बजे के बाद में, 12:30 बजे के बाद में, तो इनका क्या होता है, विचलन होता है, वो रात्रिकालीन का होता है। अगर आप रात्रिकालीन इस साधना को करते हैं तो इस साधना में जल्दी सफलताएं मिलती हैं। दिन का समय तो बहुत से तरीके से दे रखा है, लेकिन दिन के समय में यक्षिणियाँ होती हैं, वो उनका इतना प्रभाव नहीं होता है। यक्षिणियों का प्रभाव रात्रिकालीन में ज़्यादा होता है। तो हो सके तो आप रात्रिकालीन दिन में भी करें, लेकिन रात्रिकालीन 12:30 बजे के बाद में इनको कर सकते हैं।
और इनका जब भी पूजन करते हैं तो इनके पुष्पों की अगर बात करें तो जैसे अगर हो सके कमल के पुष्प ना मिले तो चमेली के होते हैं तो कम चमेली के फूलों से इनका पूजन वगैरह करें, ठीक है। और इनका मंत्र जप करें, तीनों ही संध्या में भी करें। एक हज़ार जप करते आपको कितना समय लगता है यार, दस माला करने में आपको मुश्किल से बारह से पंद्रह मिनट लगेंगे, इतना छोटा सा मंत्र है, ठीक है। बारह से पंद्रह मिनट में आपकी दस माला हो जाती है, तो दस माला एक हज़ार हो गया समझो, ठीक है। इस तरीके से इसको करना है। अब जैसे ही आप इसका हवन वगैरह करते हैं अगर आह्वान के लिए, तो आपको क्या करना है, घी और गूगल, गूगल धूप होता है ना, तो गूगल और घी, और घी में हो सके तो चमेली का तेल मिलाइएगा, तिलहन का तेल मिलाइएगा, ऐसी सामग्री मिला के आपको हवन करना है। और ये प्रक्रिया आपके घर के किसी भी कमरे में कर सकते हैं। सात दिवसीय साधना है, सात दिवस में आप कर लीजिएगा। अगर इसकी साधना में आप दिन में तीन तीनों समय में इसका जप करते हैं और रात्रिकालीन में चौथी बार भी आप अगर जप करते हैं तो इसका प्रभाव आपको तीन दिवस के अंदर अंदर देखने को मिलेगा इस साधना का, ठीक है। तीन दिवस में इनका प्रभाव जरूर देखने को मिलेगा। ये अर्धरात्रि में देवी ज़्यादा विचलन करती है और अर्ध अर्धरात्रि में साधक के पास में आती है और ऐसे ऐसे ये गुप्त जानकारी देती है बहुत ही अच्छे तरीके की, जिससे अपने को धन की प्राप्ति होती है। बहुत से कार्य होते हैं जो छिपे हुए कार्य हैं वो सब तरीके से होने लगते हैं, ठीक है। तो इनका मंत्र सुन लीजिएगा और मंत्र के अनुसार आप साधनाएं कीजिएगा। ओम हरिम रति प्रिय स्वा, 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 ये इनका मंत्र है और मैंने आपको विधि बता दी, उस हिसाब से आपको करना है। तो साधना बहुत सरल है, आप आराम से कीजिएगा, इसमें सफल होइएगा और बहुत से इससे लाभ होते हैं। इस मंत्र को करने के बाद में आपको मालूम पड़ जाएगा। जय श्री महाकाल, जय माता रानी की।